हलो एवरिवान वालकम टू हाल्थ एजुकेशन डॉक्टर नॉलेच इस वीडियो में आज हम डिस्कस करेंगे लो ब्लड प्रेशर के बारे में कि लो ब्लड प्रेशर क्या होता है देखें आज कर लोग लो ब्लड प्रेशर के बारे में इतना ध्यान नहीं देते हैं क्योंकि जादतर केसिज जो हैं वो हाई ब्लड प्रेशर के ही देखने में आते हैं इसलिए लो ब्लड प्रेशर को इतना ध्यान नहीं देते हैं मगर low blood pressure जो है वो high blood pressure से भी ज़्यादा खतरनाग हो सकता है यह हमारी life के लिए बहुत danger हो सकता है low blood pressure इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है So today in this video we will discuss about the low blood pressure, its range, its causes and its symptoms इसके कारण, इसके लक्षण और low blood pressure के बारे में आज हम discuss करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं Low blood pressure क्या है? In medical term low blood pressure is called hypotension Low blood pressure कब होता है? यहाँ तब होता है जब हमारा blood pressure normal से काफी कम हो जाता है Low blood pressure का मतलब है जब हमारे heart को, brain को और हमारे शरीर के अन्य भागों में proper blood नहीं पहुच पाता है उस condition को हम कहते हैं low blood pressure अब देखिए किस value से हमें पता चलता है कि हमें low blood pressure हुआ है पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था the normal value of the blood pressure that is 120 by 80 अगर हमारा blood pressure 120 से घटकर 90 तक आ जाये और 80 से घटकर 60 तक आ जाये मतलब 120 by 80 तो है normal इससे कम होकर घटकर 90 by 60 आ जाये तो उसको हम बोलेंगे low blood pressure कि आपको low blood pressure है hypotension है आपका BP down हुआ है तो अब हम देखेंगे कि इसके लक्षन क्या है क्या क्या लक्षन होते हैं जब blood pressure कम होता है सबसे main जो इसका लक्षन है जो देखने में आता है वो है चक्कर फील होना हम बोते नों हमें चक्कर आ रहे हैं ऐसा लग रहा है घूम लग रही है घेरा लग रहा है तो वो low blood pressure का ही एक लक्षन है बेहोश होना कई बार इंसान बेहोश हो जाता है लो ब्लड प्रेशर के कारण lack of concentration concentrate नहीं कर पाता है किसी चीज में focus नहीं कर पाता है blur vision होना धुंदला दिखाई देता है उल्टे उल्टे फील होना हम कई बार शिकायत करते हैं न मुझे उल्टे उल्टे फील हो रही है ठंड लगना skin में पीला पन होना गहरी सांस ना ले पाना कई बार chest में pain भी होता है ठकावट फील होना कि मुझे तो आज बहुत ठकावट हो रही है पानी पीने का मन बार बार करता है प्यास बहुत लगती है दिल की धड़कन कभी तेज होती है कभी कम होती है और नियमित रूप से चलती है तो ये जो सारे हैं इस आर दा सिंटम्स ओफ दा लो ब्लड प्रेशर और हाइपोटेंशन अब हम देखेंगे कि लो ब्लड प्रेशर का कारण क्या है इस कारण से ये लो ब्लड प्रेशर जो है वो हो सकता है दिखिए एक है इसका कारण कमजोरी होना शरीर में पोशन तत्तों की कमी होना शरीर में आप खाना प्रॉपर नहीं खा पा रहे हो अपनी तरफ ध्यान नहीं दे पा रहे हो ठीक है उससे हमारे शरीर में जो पोशन की कमी हो जाती है विकनेस आ जाती है उसके कारण हमारा blood pressure कम हो जाता है और अगर आप पानी प्रॉपर नहीं पी रहे हो कई लेडिस में क्या habit होती है लेडिस का कम होता है ना blood pressure काम करने के चक्कर में प्यास लग रही है उस चीज़ को avoid कर देते हैं भूख लग रही है उस चीज़ को avoid कर देते हैं शरीर की तरफ ध्यान सबसे पहले देना है क्योंकि हम ठीक रहेंगे तो दूसरों को भी ठीक रखेंगे तो लापरवाही नहीं करनी है अपने शरीर के लिए पानी जो कम प्रॉपर नहीं पीना भी एक low blood pressure का ही कारण है अगर आपको किसी कारण से vomiting हो गई है vomiting हो या वो भी एक low blood pressure का कारण है दस्त लगे हो जादा पसीना आ रहा हो उसके कारण भी blood pressure low होता है अगर heart की कोई बिमारी है उसके कारण भी और भी बहुत सारी diseases हैं बिमारियां है जिसके कारण हमारा blood pressure कम होता है अगर खून की कमी है या किसी वज़से आपका खून बहुत जादा बह गया है कोई accident हो गया या फिर कोई चोट लग गई या internal bleeding हो रही है उसके कारण भी blood pressure जो है वो कम होता है अगर आप कोई ऐसी दवाईयां होती है जो ले रहे हो शरीर में कोई infection हो जाना अंदरूनी कोई सूजण हो जाना यह बहुत सारे कारण है जो हमारा जो है वो blood pressure को low करते हैं तो ये थे इसके कारण low blood pressure के तो इस वीडियो में हमने पढ़ा low blood pressure, इसके कारण और इसके लक्षन तो इन नेक्स्ट वीडियो how we control the low blood pressure हम कैसे low blood pressure को control करेंगे वो हम next video में पढ़ेंगे So, take care, stay happy, stay positive and stay healthy Thanks for watching the video